बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। This is C S C one O one introduction to I C T और मेरा नाम मोहम्मद शर्जील है। लेक्चर थर्टीन के पार्ट ए में, जो कि computer Internet Security से मुतल्लिक था, हमने Computer Security को देखा, उसकी इम्पोर्टेंस को समझा, फिर हमने कुछ सिक्योरिटी जो Computer पे अप्लाई होती है उसके मेजर्स देखे, जिसमें कुछ एक्सटर्नल मेजर्स थे और कुछ इंटरनल मेजर्स थे। फिर इंटरनल मेजर्स में हमने ऑथेंटिकेशन, एक्सेस कंट्रोल और क्रिप्टोग्राफी को देखा और लास्ट में हमने ऑथेंटिकेशन के जो डिफरेंट Computer टू Computer या ह्यूमन टू Computer ऑथेंटिकेशन के मेजर्स हैं उनको स्टडी किया। आज के इस लेक्चर पार्ट बी में हम कुछ इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट्स हैं रिलेटेड टू Computer Security उसको स्टडी करेंगे। The first one is hacking. Hacking basically किसी Computer को यूज़ करते हुए किसी दूसरे Computer के अंदर ब्रेक करना या उसका एक्सेस हासिल करना हैकिंग कहलाता है। एक Computer का इस्तेमाल करते हुए दूसरे Computer का एक्सेस हासिल करना हैकिंग कहलाता है। ये दो तरह की होती है, एक को कहते हैं वाइट हैट हैकिंग, एक को कहते हैं ब्लैक हैट हैकिंग। जो वाइट हैट हैकिंग होती है ये इसलिए की जाती है ताकि Computer का फ्लॉ फाइंड आउट किया जा सके, सिक्योरिटी फ्लॉ फाइंड आउट किया जा सके। ब्लैक हैट हैकिंग उसके ऑपोजिट है, जो कि इसलिए की जाती है ताकि Computer Security का फ्लॉ फाइंड आउट करके दूसरे बंदे को नुकसान पहुंचाया जाए। जो वाइट हैट हैकर्स होते हैं ये सिक्योरिटी प्रोफेशनल्स होते हैं। ये बेसिकली Computer हैकिंग इसलिए करते हैं ताकि पता चलाया जा सके कि एक Computer कितना सिक्योर है या उसके ऊपर सिक्योरिटी के कितने मैकेनिज़म्स अप्लाई किए गए हैं। आपने अपने Computer को मुख्तलिफ़ मेजर्स अडॉप्ट करके सिक्योर किया है। अब आप समझते हैं कि वो सिक्योर है, तो आप किसी वाइट हैट हैकर को ये टास्क देते हैं कि वो आपका Computer ब्रेक करे या उसका एक्सेस हासिल करे। अगर वो कर लेता है तो वो आपको बता देता है कि आपकी सिक्योरिटी वीक है, इसको इम्प्रूव करें। इसके बरक्स जो ब्लैक हैट हैकर्स होते हैं, वो इस मकसद के लिए Computer का एक्सेस हासिल नहीं करते कि वो आपको बताएँ, बल्कि वो आपकी सिक्योरिटी को, Computer सिक्योरिटी को ब्रेक करते हैं और फिर एक्सेस हासिल करने के बाद आपके Computer को नुकसान पहुंचाते हैं। फिर आगे हमारे पास है Computer क्राइम। जैसे जनरल क्राइम होता है, वैसे Computer क्राइम या जिसको साइबर क्राइम भी कहते हैं, एक इलीगल एक्टिविटी है जिसमें कंप्यूटर्स इन्वॉल्व हों। कंप्यूटर्स को यूज़ करते हुए कोई इलीगल काम करना is called a computer crime और अ साइबर क्राइम। ये बहुत सारी एग्जांपल्स हैं इसकी, जिसमें से कुछ यहाँ पे लिखी गई हैं। किसी को फाइनेंशियली नुकसान पहुंचाना Computer का इस्तेमाल करते हुए, जैसे बैंकिंग ट्रांजैक्शंस हैं उनमें चेंज करना, किसी का डाटा इस्तेमाल करना उसके ख़िलाफ़, उसका पर्सनल डाटा या किसी भी किस्म का डाटा उसके ख़िलाफ़ इस्तेमाल करना भी Computer क्राइम। या फिर किसी के Computer पे कोई वायरस या कोई ऐसा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर देना जिससे उसका Computer ख़राब हो जाए, ये भी Computer क्राइम के अंदर आता है। सो Computer क्राइम के लिए then laws बने हुए हैं। जैसे दूसरे क्राइम्स के लिए लॉज हैं, वैसे Computer क्राइम के लिए भी साइबर लॉज हैं। जब कोई Computer क्राइम करता है या कर होता है तो फिर उसकी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होती है और उसको सज़ा दी जाती है। फिर हमारे पास दो और कंसेप्ट हैं, एक को कहते हैं साइबर बुलिंग, एक को कहते हैं साइबर स्टॉकिंग। अगेन ये कंप्यूटर्स के यूज़ करके किसी को नुकसान पहुंचाने में आते हैं। साइबर बुलिंग या साइबर हरासमेंट उसे कहते हैं जिसमें टेक्नोलॉजी, Computer, सेलफोन्स वगैरह का इस्तेमाल करके किसी को एम्बेरस किया जाए या उसे थ्रेटन किया जाए। ये जो साइबर बुलिंग होती है, ये नॉर्मली जो टीनेजर्स होते हैं वो इसमें इन्वॉल्व होते हैं।
किसी यंग इंसान को हरेस करना या एम्बेरस करना यूजिंग कंप्यूटर्स या technology is called cyber bullying. Cyber stalking again computers का इस्तेमाल करते हुए किसी ग्रुप को या किसी इंडिविजुअल को, एक मेच्योर आदमी को बार बार ईमेल मैसेजेस या टेक्स्ट मैसेजेस या डिफरेंट कम्युनिकेशन के ज़रिए यूज़ करते हुए थ्रेट या हरास करना, इसको साइबर स्टॉकिंग कहते हैं। सो साइबर स्टॉकिंग और साइबर बुलिंग में जो मेन फ़र्क है वो ये है कि साइबर बुलिंग माइनर्स को टारगेट करती है, जबकि साइबर स्टॉकिंग एडल्ट्स को टारगेट करती है। इसके बाद हमारे पास है दो और concepts, war driving and WiFi piggy backing. War driving का मतलब है कि ऐसे वाईफाई नेटवर्क्स को फाइंड आउट करना जो कि सिक्योरिटी में वीक हो और उनको ब्रेक किया जा सके। ठीक है, वार ड्राइविंग का मतलब है कि आपके इर्द गिर्द ऐसे वाईफाई नेटवर्क्स को डिटेक्ट किया जाए जिनकी सिक्योरिटी वीक है। वाईफाई पिगी बैकिंग का मतलब है उन नेटवर्क को इस्तेमाल किया जाए। ठीक है, फिर हमारे पास है click baiting and click jacking. Click baiting एक अटैक होता है जो कि एक Computer को इस्तेमाल करके किया जाता है। क्योंकि इसमें क्लिक का वर्ड इन्वॉल्व है, इसलिए ये ऑनलाइन जो क्लिक आप करते हैं डिफरेंट लिंक्स को, उससे रिलेटेड है। आप नॉर्मली जब वेबसाइट्स बनाते हैं, जैसे आप लैब में भी आजकल वेब के ऊपर काम कर रहे हैं, तो आप एक लिंक क्रिएट करते हैं। लिंक के पीछे किसी दूसरे वेब पेज का या रिसोर्स का लिंक होता है, हाइपर लिंक। जब आप लिंक पे क्लिक करते हैं तो वो आपको वो वेब पेज पे ले जाता है। सो फॉर एग्ज़ाम्पल आपकी वेबसाइट है, उसमें एक होम का लिंक है, एक कॉन्टैक्ट अस का लिंक है, एक गैलरी का लिंक है।
आपने गैलरी पे क्लिक किया तो वो आपको गैलरी वाले पेज पे ले जाएगा। होम पे क्लिक किया तो होम पे, कॉन्टैक्ट अस पे क्लिक किया तो कॉन्टैक्ट अस वाले पेज पे। लेकिन क्लिक बैटिंग में जब आप किसी लिंक पे क्लिक करते हैं तो वो आपको उस पेज पे नहीं लेके जाता, बल्कि उसके ज़रिए ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट दिखाता है। आप गैलरी पे क्लिक करेंगे तो पहले आपको एक एडवर्टाइजमेंट अपीयर होगी, किसी भी किस्म का ऐड हो सकता है। जब वो ऐड ख़त्म होगा तब गैलरी का पेज नज़र आएगा। तो क्लिक बैटिंग में आपके क्लिक को यूज़ करके एडवर्टाइजमेंट की जाती है। दूसरी तरफ क्लिक जैकिंग में आपका जो क्लिक है उसको हाई जैक कर लिया जाता है। दैट मीन्स आप क्लिक करेंगे गैलरी का लिंक, लेकिन एक्चुअल में कोई और कोड एग्जीक्यूट हो जाएगा। गैलरी ओपन नहीं होगी, बल्कि हो सकता है आपके Computer पे कोई और डाटा कॉपी हो जाए, किसी भी किस्म का वायरस आपके Computer पे इंस्टॉल हो जाए, या कुछ अच्छा काम ना हो वो क्लिक करने से। सो क्लिक जैकिंग में आपका क्लिक हाईजैक कर लिया जाता है। आप करना कुछ और चाहते हैं, हो कुछ और जाता है। तो ये इन दोनों में मेजर डिफरेंस है। फिर हमारे पास है कुछ और टर्म्स। वायरस। वायरस आजकल जैसे कि आप सुन भी रहे हैं बहुत ज़्यादा। वायरस क्या होता है? इन Computer टर्म्स वायरस एक प्रोग्राम होता है। वैसा ही प्रोग्राम जैसे आप कोई नॉर्मल प्रोग्राम लिखते हैं। So program basically set of instructions होती हैं, लाइंस ऑफ कोड होता है, जिसके ज़रिए Computer को कोई काम सिखाया जाता है। मैं अपने Computer को कैलकुलेटर का काम सिखाता हूँ तो मैं एक कैलकुलेटर का प्रोग्राम बनाऊँगा। उसके बाद वो Computer कैलकुलेशंस करना सीख लेगा। तो मैं कहूँगा मुझे ये कैलकुलेशंस कर दो, तो वो मुझे करके दिखा देगा। ये तो हो गया एक ऐसा प्रोग्राम जो मुझे Computer से फ़ायदा दे रहा है। Computer को यूज़ करते हुए मैं उससे फ़ायदा ले रहा हूँ। इसके बरक्स अगर मैं अपने Computer में या किसी के Computer में ऐसा प्रोग्राम बनाऊँ जो Computer को डैमेज कर दे, वही सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होंगी, वही लाइन ऑफ कोड होगा, लेकिन उसका मकसद क्या होगा? नुकसान पहुंचाना, किसी भी किस्म का, फाइल्स को डैमेज करना, डिलीट करना, डाटा को कहीं से कहीं कॉपी कर देना, डाटा को करप्ट कर देना, ठीक है। जो वायरस होता है ये ख़ुद को रेप्लिकेट करता है। जैसे आजकल आप देख रहे हैं एक से दूसरे इंसान को वायरस लग रहा है, इसी तरह एक Computer से दूसरे को कन्वर्ट होता है, एक फ़ाइल से दूसरी फ़ाइल पे जाता है, तो वायरस रेप्लिकेट होता है, ठीक है। शुरू में कम डैमेज करेगा लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो डैमेज बढ़ाता जाएगा। सो इन शॉर्ट, एक पोटेंशियली डैमेज Computer प्रोग्राम को वायरस कहते हैं, जिसका मकसद ये होता है कि आपके Computer को कुछ ऐसा सिखाया जाए जिससे उसको नुकसान हो। इसके बाद है ट्रोजन हार्स। ट्रोजन हार्स भी वायरस की ही एक किस्म है, लेकिन ये थोड़ा सा सोफिस्टिकेटेड, कम्प्लेक्स किस्म का प्रोग्राम होता है। ये एक ऐसा प्रोग्राम होता है जो देखने में लेजिटिमेट नज़र आता है, लेकिन एक्चुअल में डैमेजिंग Computer प्रोग्राम होता है। इसकी एग्जांपल ऐसे समझ लें कि आपके पास एक माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट की फ़ाइल है जो मैंने आपको प्रोवाइड की है। वो देखने में माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट की फ़ाइल नज़र आएगी। जब आप उसको ओपन करेंगे तो वो ओपन भी ठीक होगी। हो सकता है लेक्चर स्लाइड्स हों तो वो बिल्कुल ठीक ओपन होंगी, लेकिन उसके साथ मैंने अटैच कर दिया होगा एक Computer वायरस या ट्रोजन हार्स। जब आप उसको ओपन करेंगे वो तभी एक्टिवेट होगा। जब तक आप उसको अपने पास कॉपी करके रखेंगे वो नुकसान नहीं पहुंचाएगा, वो उस फाइल के साथ हिडन आएगा। अब आपने फ़ाइल ओपन की तो वायरस एक्टिवेट हो गया। आप वो फ़ाइल देख रहे हैं, व्यू कर रहे हैं, फ़ाइल में कोई इशू नहीं है, लेकिन बैकग्राउंड पे वो वायरस एक्टिवेट हो गया, वो ट्रोजन हार्स चल गया और अब वो आपको नुकसान पहुंचाएगा, किसी भी किस्म का डैमेज क्रिएट करेगा। फिर है स्पाईवेयर। स्पाईवेयर अगेन एक ऐसा Computer प्रोग्राम जो कि स्पाई करता है, आपके Computer पे इंस्टॉल्ड होके आपके Computer की इंफॉर्मेशन किसी दूसरे Computer को सेंड करता है। तो आप अपने Computer पे जो भी एक्टिविटी कर रहे हैं वो दूसरी तरफ दूसरे Computer को ट्रांसफ़र होती है। जैसे आपने कुछ टाइपिंग की है, आपने कोई क्लिक किया है, आपने कोई वेबसाइट देखी है, आप कोई और काम कर रहे हैं, सब इंफॉर्मेशन दूसरे Computer को सेंड होगी।
फिर है adware. Adware again computer program जो कि आपके Computer पे डिफरेंट एड्स डिस्प्ले करवाता है। सो, अगर ये आपके Computer पे इंस्टॉल हो गया है किसी तरीके से तो अब आपको बार बार इंटरप्ट करेगा और डिफरेंट किस्म की एडवर्टाइजमेंट्स डिस्प्ले करवाएगा। स्पैम एक ईमेल मैसेज को कहते हैं। एक ऐसा ईमेल मैसेज जो कि नॉन कॉन्टैक्ट्स की तरफ से आपके जाने पहचाने लोगों की तरफ से ना आए। सो ये एक ऐसा ईमेल मैसेज होता है जो ज़्यादातर एडवर्टाइजमेंट्स के लिए या कमर्शियल यूज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ऐसा ईमेल मैसेज जो कि आपके कॉन्टैक्ट्स जिनको आप जानते हैं वहाँ से ना आए, इसको जंक या स्पैम कहते हैं। फिर है एक फ़िशिंग टर्म। फ़िशिंग जो है ये एक क्राइम या स्कैम होता है जिसमें आपको ईमेल के ज़रिए एक ऐसा लिंक सेंड किया जाता है जो देखने में for example Gmail dot com नज़र आएगा, लेकिन जब आप उसको ओपन करेंगे तो वो कोई और वेबसाइट होगी। फ़िशिंग अटैक में किया ये जाता है, ज़्यादातर यूज़र नेम पासवर्ड स्टील किए जाते हैं। आप बैंकिंग ट्रांजैक्शन करते हैं तो बैंक की वेबसाइट ओपन करते हैं। आप ईमेल यूज़ करते हैं तो ईमेल प्रोवाइडर की वेबसाइट ओपन करते हैं। उस वेबसाइट का एक लॉगिन पेज होता है जिसमें उस वेबसाइट से रिलेटेड लोगो, नेम वगैरह होता है, डिज़ाइन होता है और तीन फील्ड्स होती हैं, user name, password and submit का बटन। सिंपल फॉर्म, जैसा आपने वेब पेज में, वेबसाइट डेवलपमेंट में, लैब में बनाया है, सिंपल सा फॉर्म, तीन फील्ड्स, एक टेक्स्ट की फील्ड, पासवर्ड की फील्ड, सबमिट बटन की फील्ड। ये वेब पेज कोई भी बना सकता है। जैसे मैं जीमेल का पेज रेप्लिकेट करके बना देता हूँ। अब आपको एक लिंक सेंड करता हूँ आपकी ईमेल में, जो एक्चुअल में लिखा होगा जी मेल डॉट कॉम। जब आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो वो जी मेल डॉट कॉम का वेब पेज ओपन नहीं होगा, बल्कि जो वेब पेज मैंने डिज़ाइन किया है उस लिंक के ज़रिए वो वेब पेज ओपन हो जाएगा। अब जब आप उस वेब पेज पे यूज़र नेम पासवर्ड जीमेल का एंटर करेंगे, सबमिट दबाएंगे, तो वो यूज़र नेम पासवर्ड मेरे पास ट्रांसफ़र हो जाएगा।
यही चीज़ बैंकिंग वेबसाइट्स के साथ की जाती है। वहाँ पे भी जो आपका यूज़र नेम पासवर्ड होता है वो ऐसे स्टील किया जाता है। सो फिशिंग का अटैक अगेन बहुत कॉमन है, जो ईमेल में एक लिंक सेंड किया जाता है, आप उस पर क्लिक करते हैं और एक वेब पेज ओपन होता है जिसके ज़रिए आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन हैक की जाती है। अब ये तो कुछ कंसेप्ट्स थे जो हमने देखे सिक्योरिटी के। अब सिक्योरिटी को या इन सब चीज़ों को अवॉइड कैसे किया जा सकता है, इनसे बचा कैसे जा सकता है, कौन से ऐसे मेजर्स हैं जो हम एडॉप्ट करें जो Computer की सिक्योरिटी को बेहतर बताएं। सो, जैसे मैंने शुरू में कहा था, सिक्योरिटी एक टेक्नोलॉजी का इशू नहीं है, बल्कि ये एक पीपल्स इशू है। It is more concern towards human beings. तो अब देखते हैं कि हम ऐसा क्या कर सकते हैं, ऐसे कौन से स्टेप्स अडॉप्ट कर सकते हैं जिससे हमारे Computer की सिक्योरिटी बेहतर हो सके। सबसे पहली बात, टर्न ऑफ फाइल शेयरिंग। जो विंडोज़ सिस्टम हम यूज़ करते हैं ज़्यादातर, उसमें डिफ़ॉल्ट में फ़ाइल शेयरिंग ऑन होती है। तो सबसे पहले इसको ऑफ़ करके रखें। जब आपने फ़ाइल शेयर करनी हो तभी उसको ऑन करें, वरना ऑफ़ रखें। ज़्यादातर हम वाईफाई को अपने Computer पे या अपने स्मार्टफोन्स पे ऑन रखते हैं जब हम उसको यूज़ नहीं भी कर रहे होते। वाईफाई और ब्लूटूथ सेलुलर फ़ोन्स में या लैपटॉप्स कंप्यूटर्स में एक ही एंटीना से यूज़ होते हैं, उसी से वाईफाई यूज़ होता है, उसी से ब्लूटूथ। तो अगर आप वाईफाई ऑन रखते हैं that means Bluetooth भी ऑन है। हम ऐसी जगहों पे भी इनको ऑन रखते हैं जहाँ पे वाईफाई का सिग्नल नहीं भी आ रहा होता। करते क्यों हैं? इसलिए ताकि हमें बार बार ऑन ऑफ ना करना पड़े, आसानी हो। लेकिन इसका नुकसान है कि आप उसको इस्तेमाल नहीं कर रहे तो कोई उस एंटीना के ज़रिए वाईफाई के या ब्लूटूथ के आपको, आपके Computer को या स्मार्टफोन को एक्सेस करके उसका गलत इस्तेमाल कर सकता है। फिर ज़्यादातर हम एड हॉक कनेक्शंस या ऑटोमेटिक कनेक्शंस को भी ऑन रखते हैं। इसको भी ऑफ़ करके रखना चाहिए। डायरेक्ट कनेक्शन जिसको कहते हैं, डायरेक्ट वाईफाई जिसको कहते हैं। फिर एंटीवायरस अगेन नोन वायरसेस के ख़िलाफ़ प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। तो अपने जितने भी कंप्यूटर्स हों, स्मार्टफोन्स हों, उन पे फायरवॉल या एंटीवायरस को इंस्टॉल करके रखें। फिर जब भी अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन ऑनलाइन आप पोस्ट करें, उसके मुतल्लिक दो दफ़ा ज़रूर सोचें। जो ज़रूरी है वहाँ तो करें, जहाँ ज़रूरी नहीं है वहाँ मत करें। जैसे मैंने लेक्चर में बताया था शुरू में, कई जगह पे ऑप्शनल फील्ड्स होती हैं, हम वहाँ पे भी अपनी इंफॉर्मेशन ऐड कर रहे होते हैं। फिर ईमेल्स जो आपको आती हैं, अगर वो किसी अननोन कॉन्टैक्ट से हैं तो उनको कभी ओपन ना करें। आपको ईमेल इसीलिए बनाई गई है ताकि आप किसी से कम्युनिकेट करें, ऐसे बंदे से जिसको आप जानते हैं। अगर अननोन बंदे की तरफ से ईमेल आई है तो उसे कभी भी ओपन ना करें। फर्दर अगर उसमें कोई अटैचमेंट है तो वो तो कभी भी किसी भी सूरत ओपन ना करें। ज़्यादातर वायरसेस या पोटेंशियली डैमेज प्रोग्राम्स ऐसे ही ट्रांसफ़र किए जाते हैं आपके Computer पे। आपको ईमेल की जाती है, आप वो जो अटैचमेंट है ओपन करते हैं और वो वायरस आपके पास कॉपी हो जाता है। पर्सनल फायरवॉल जैसे पहले बताया एंटीवायरस की तरह इंस्टॉल करके रखें। फ़ाइल एंड प्रिंटर शेयरिंग भी जैसे मैंने बताया शुरू में फ़ाइल शेयरिंग ऑन होती है, प्रिंटर शेयरिंग भी ऑन होती है, उसको भी डिसेबल करके रखें। ऑलवेज हैव स्ट्रॉन्ग पासवर्ड्स, आसान पासवर्ड्स कभी मत बनाएं, हमेशा upper case, lower case, special characters, digits का कॉम्बिनेशन करके पासवर्ड बनाएं। जहाँ पे भी ऑनलाइन फॉर्म फिल किए जाते हैं वहाँ पे लिमिटेड से लिमिटेड इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें, जितनी रिक्वायर्ड हो सिर्फ उतनी ही करें। अननोन वेबसाइट्स, अनट्रस्टेड वेबसाइट्स पे कभी भी अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन मत पोस्ट करें। लास्ट में अपनी ब्राउज़र की हिस्ट्री, कुकीज़, वक्फे वक्फे से डिलीट करते रहें। कुछ कुछ अरसे बाद पीरियोडिकली उसको डिलीट करते रहें, क्योंकि जो कुकीज़ होती हैं इनके ज़रिए आपकी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो बहुत यूज़ की जाती है। So with this we end this chapter. आज हमने part B of this lecture में कुछ इम्पॉर्टेंट सिक्योरिटी के कंसेप्ट देखे, जिसमें हैकिंग को देखा, फिर वाइट हैट और ब्लैक हैट हैकिंग को देखा। इसके बाद हमने Computer क्राइम को देखा, जो साइबर क्राइम भी कहलाता है, Computer का इस्तेमाल करते हुए कोई इलीगल एक्टिविटी करना। फिर कुछ और टर्म्स थे जिनका हमने डिफरेंस देखा, cyber bullying, cyber stalking. Cyber bullying या हरासमेंट माइनर्स को इन्वॉल्व करके होती है, जबकि साइबर स्टैकिंग एडल्ट्स को इन्वॉल्व करके होती है। फिर हमने वार ड्राइविंग और वाईफाई पिगी बैकिंग को देखा। वार ड्राइविंग कहलाता है कि आप रोम अराउंड करें, अपने इर्द गिर्द ऐसे वाईफाई नेटवर्क ढूंढें जो कि सिक्योर नहीं है। वाईफाई पिगी बैकिंग का मतलब है कि उन अनऑथराइज्ड नेटवर्क्स को यूज़ करें। फिर क्लिक बैटिंग और क्लिक जैकिंग देखा हमने। क्लिक बैकिंग का मतलब है कि आपके क्लिक के ज़रिए आपको एडवर्टाइजमेंट दिखाई जाती है, जबकि क्लिक जैकिंग में आपके क्लिक के ज़रिए कुछ मलिशियस कोड आपके Computer पे रन किया जाता है। फिर हमने कुछ ऐसे कंप्यूटर्स प्रोग्राम देखे जो कि Computer को नुकसान बनाने के लिए बनाए जाते हैं, जैसे वायरस है, जैसे ट्रोजन हार्स है। इसके अलावा स्पाईवेयर और एडवेयर भी है जो कदरे लेस डैमेजिंग है। फिर हमने ईमेल में देखा कि आपको ऐसे ईमेल जो कि एडवर्टाइजमेंट वगैरह के लिए सेंड किए जाते हैं। फिर हमने फ़िशिंग अटैक को भी स्टडी किया। आखिर में हमने कुछ ऐसे प्रिंसिपल देखे जो अगर हम फॉलो करें तो हमारे Computer के ऊपर पड़ा हुआ डाटा काफ़ी हद तक सिक्योर रह सकता है। With this we end this chapter.